नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Prabhat Tiwari study IQ पे। दोस्तों बीएड और बीटीसी की पल पल की अपडेट हम आपको चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं और बहुत बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है बीएड के अभ्यर्थियों के लिए। इसीलिए अगर आप लोग से निवेदन करेंगे बीएड के अभ्यर्थी हैं तो ही वीडियो देखना और बीएड के अभ्यर्थी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। पूरे देश में जब बीएड और बीटीसी का मसला बना हुआ था तब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार सामने आई बीएड को शामिल को लेकर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीतीश कुमार भी पीछे नहीं हटे और उन्होंने भी ये जाहिर कर दिया कि वो अभ्यर्थियों के साथ है। तुरंत ही बिहार ने आ, सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों याचिका दाखिल कर दी बी बीएड को शामिल को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर अब जो है अभ्यर्थियों का डिमांड तेज हो गया है कि जब दो स्टेट शामिल कर सकते हैं बीएड को तो यहाँ पर अदर स्टेट बीएड को क्यों नहीं शामिल कर सकते। और इससे दोस्तों सेंट्रल की गवर्नमेंट पर भी दोस्तों दबाव पड़ेगा, क्योंकि अध्यादेश आराम से जारी कर सकते हैं क्योंकि पूर्ण बहुमत में सरकार है और बाकी स्टेट्स भी सपोर्ट में हैं। तो अब जो है अभ्यर्थियों की मांग तेज हो गई है कि यहाँ पर अध्यादेश को जारी किया जाए। बहरहाल दोस्तों यहाँ पर सारी बाजी पलट चुकी है, अब जो है फैसला बीएड के पक्ष में है, तो कहीं ना कहीं सरकार भी दोस्तों अपने वोट बैंक को खराब नहीं करना चाहेगी और अध्यादेश ला सकती है प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, ठीक है। चैनल के साथ नए जुड़े हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद।